अब आपका स्वागत है तो दोस्तों हमारी हिस्टरी की वीडियो की वीडियो की जो सीरीज है उसकी नेक्स वीडियो है और हमारा जो आज का टॉपिक है वै क्या है विजन अगर सामराज तो इनसे रिलेटेट जितने भी इंपोर्टन कोशन्स प्रिवियस यहर्स में बार बार पूछे गए हैं और जितने भी इंपोर्टन फैक्ट्स हैं जो आपके आने वाले एक्जाम के पॉइंट ओ व्यू से बहुत जादा इंपोर्टन्ट है वो आज हम डिसकस करने वाले हैं और यह विजन अगर सामराज का पहाग एक यान की पार्डवन है तो वीडियो को लास तक देखेएगा अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेर जरूर कीज़ेगा आई शुरू करते हैं हमारे आज की वीडियो पहरा कोश्यन है विजन अगर सामराज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी मैं आफे बात करें विजन अगर की तो आपको बताती हूं विजन अगर का टाइम पीरिड में तक शाफंगाल रहा है ओवर्ण कधर रहा है वह किते हू mad आप से chronology पूछी भी नहीं जाती है, हम यह सिर्फ अपनी एक basic guideline के लिए पढ़ता है, ठीक है, तो time period हमने देखा, इसकी बाद विजन अगर में जो है, चार dynastries जानी के चार वंच रहे हैं, कौन-कौन से रहे हैं, तो सबसे पहला था दोस्तो संगम वंच, ठीक है, तूसरा जो था आपका तुलववंच था दोस्तों, और चोथा जो था वा कौनसा था, अरावीडू था, ठीक है, तो यह चारो डाइनस्टी के नाम हमें याद रखना है, क्योंको कभी ऐसा कोशन भी पूछा जा सकता है, कि इन चारो में से कौनसा वंच है, जो विजन अगर से संब वक्ते वे कौन थे, हरी हरेवं बुक्का, तो हरी हरेवं बुक्का दोनों भाईयों ने मिलकर विजन अगर की स्थापना की थी, यह जो थे मुहम्मद बिन तुगलक के कोड में काम किया करती थे, इनका धर्म परिवर्तन करा के इनको इसलाम में परिवर्तित कर दिया गया लेकिन जब मुहम्मद बिन तुगलक की पावर, जब उनके साउथ यानि की दक्षिन भारत में कमजोर हो गई, तो यह लौट कर आयों इनके गुरू थे, ठीक है, उनका नाम आपको याद रखना है, विद्यारण्य जो थे उनके गुरू थे, और इन्होंने वापस से इनक का नाम संगम था, इस वज़े से किस वंच के थे, संगम वंच के थे, दूसरी डाइनस्टी के हमने बात करी दोस्तों, तो वै कौन सी थी, सुल्वा डाइनस्टी थी, ठीक है, कौन सी थी, सुल्वा डाइनस्टी थी, और इसके जो फाउंडर थे, जो संस्थापक थे, वै क को बतारियों सारे important है तो तुलवा dynasty तुलवा वंश के फाउंडर संस्थापक कौन थे वीर नरसिम्मा थे और तो सबसे आखरी वंश था आपका वैकॉन सा था अरा वीडू था और उसके जो फाउंडर थे वैकॉन थे तिरूमल राया थे ठीक है नेक्स्ट कोशिन देखते हैं इतालवी यात्री निकोलो दा कॉंटी कब आए 1420 से 21 के बीच में ये आए विजन अगर बताना है कि विजन अगर के कौन से समराट के शाशन काल में होने विजन अगर की यात्रा की थी ठीके दोस्तों तो उसका तो सही आंसर है वै क्या है देव राया प्रथम के टाइम पर ही निकोलो दा कॉंटी भारत आए थे कहां से आए थे तो यह इटली से आए थे और हम बात करें देवराया प्रथम की तो इंसलेटटम बात यह है कि इनका एंस बहुत्त प्रसित युद Bij equation on किás सोनार की बेटी क्या नाम है यह नाम आपको याद रखना है और इक क्सिकिस के बीच में हूआ था तो यह देवराया प्रथम और फिरोज बहेमन Phaseths में ğı दए और फिरोज भेधि के आपको याथ था और जो है कैनाल्स आपकी नहर और जो इरिगेशन यानि की सिचाई का जो डिपार्टमेंट था वो काफी जाधा इनके टाइम पर डैबलब था ठीके दोस्तों निकोलो दा कॉंटी इटली से आये थी किसके टाइम पर आये थे देवराया परथम की टाइम पर आये थे आए ओए हमारे चनल को सबस्क्राइब करें बैल आइकल प्रेस करें नैस्ट कोशन दिखते हैं फारस के सूल्तान यानि कि फारस यानि कि परशिया के सुल्तान बिज़ा शाहरुक के राजदूत अब्दुर्रजाक नाम याद रखेगा अब्दुर्रजाक जो कि 1443 से 1444 के बीच की बात है ने किस विजय नगर संमराच के शाषंकार में विजय नगर की ती तो हमको बताना है विजय नगर के कौनसे किंग के टाइम पर ये इंडिया आए थे ये सबसे सब इंपार्टन शाषक माने जाते हैं इनको बहुत सारे टाइटल्स भी दिये गए थे जैसे कि इमादी देवराया प्रॉड देवराया और गजबेटकर यह किसके टाइटल है यह देवराया दुतिया यानि कि देवराय दुतिया की उपाधी है दोस्तों और इन ही की टाइम पर अब्दुर्र रजाग ज संबन्द रखे थे तो हमको बताना है जो कृष्ण देवराय थे दोस्तों सबसे पहली बात यह कौन से वंश को बिलॉंग करते थे कौन से वंश के थे तो यह तुलवववश के थे कृष्ण देवराय और इन्हों ने जो है आपके बूर्तगाली थे उनके सांद मैत्रि पीर इंहीं के टाइनस्टि एक जो कोट थी उसमें आपके आठ नो में बोला जाता था जिसमें सिके आपके या आपने सुनाओगा तेनाली रामकृष्णा और जो पेड़ना जिन्हों ने मनुचरत्र की रचना की थी वैं किसके को कोड़ पोईट थे कृष्ण देवराय के कोड़ पोईट थे दोस्तों अगला गुशन देखते हैं वजय नगर किस नदी के तट पर इस्थित है थोड़े दिर पहले मैंने आपको बताया कि था कि जो देवराया प्रतम थे उन्होंने तंग भद्रा नदी के आज पास जो है बनाया था तो विजय नगर जो है तुंग भद्रा नदी के किनारे पर स्थित है और इसकी स्थापना हरी हर और बुक्का की द्वारा की गई थी Next question देखते हैं विजय नगर के माहान सामराज के अफशेश कहां पाये जाते हैं तो दोस्तों जो विजय नगर है आज का जो हमारा करनाटक का हमपी है उसी का पुराना नाम क्या है विजय नगर है ठीक है दोस्तों तो जो अफशेश हमें मिलेंगे वह कहां मिलेंगे हमपी में मिलेंगे ठीक है तो विजय नगर के माहान सामराज के जो अफशेश पाये जात नियुक्रण थे क्रिश्न depicted Tullover dynasty के सबसे जहाधा इंपोर्टेंटर रोलर रहे हैं तो इस एिए जो शाशक बाबर तहने भारत पर साम राज की थी यानि यानि कि उनके contemporary थे कृष्ण देव राये का टाइम पीरेट शाशनकाल का जो टाइम माना जाता है वह लगभग 1509 से लेके 1529 तक माना जाता है ठीके दोस्तों तो इनके समकालीन कौन था तो बावर जो थे इनके समकालीन थे दोस्तों अगला गोष्ण देखते हैं हमपी तिरुवनमले चिदंपुरम श्रीरंग तिरुपती आदी मंदरों के सामने बने हुए राये गौपुरम का निर्माता कौन था तो हमको बताना है इनके सामने जो राये गौपुरम बनाएं सबसे बड़ी बात की राये गौपुरम क्या होत तो मंदर के सामने जो एक पिलर जैसा स्ट्रक्चर होता है उसको राये गौपुरम बोलते हैं में लिए आपके साउथ इंडिया मैंने की दक्षिन भारत में आपको मिलेगा नौर्थ में नहीं होता है तो वह किसके द्वारा बनाया गया था यह हमको बताना है तो यह बनाय तो हरि आ रुद का बुकक दोते उने गुरू थे उनहीन के प्रभाब में आकर और को संत और विजन अगर का जो है नाम रखा था और इसके स्थापना की थी तो प्ले को फिखते हैं कौन सा स्थान विजय नगर सामराज में गलीचा निर्मान के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है तो हमको बताना है विजय नगर सामराज में कौन सा स्थान ऐसा था जो गलीचे के निर्मान के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध माना जाता था तो दोस्तों जो काली कट है काली कट जो है वो सबसे ज़ादा प्रसिद दिधा किसके लिए गलीचे के निर्वान के लिए ठीक है मिनाक्षी मंदिर कहां है तो दोस्तों जो मिनाक्षी मंदिर है वा कहां उपस्थित है कहां स्थित है यह हमको बताना है था, next question देखते हैं, हम्पी का खुला संग्राले किस राज में है, तो हम्पी दोस्तों, हम्पी जो है, आज का नाम है, किस का विजन अगर सामराज का, पहले नाम विजन अगर हुआ करता था, अब नाम क्या है, हम्पी है, तो जो संग्राले है, जो म्यूजियम है, वा कौन से हम को बताना है तो जिस state में हमपी है उसी state में म्युजियम संग्रालय होगा तो किस state में आपका करनाटक state में हमपी का खुला संग्रालय स्थित है next question देखते हैं किस संगमवंशी शाशक को प्रौड देव राया भी कहा जाता है तो बताना है संगम मन्ष के ऐसे कौन से शाशक थे कौन से राजा थे जिन्होंने प्रॉड देव राया की उपादी भी धारन की थी तो उसका जो आंसर है दोस्तों देव राया दुतिय भी है किसी बुक्स में हो सकता है आपको मली का अर्जुन राया मिले तो जो सही आंसर है क्य जैसे कि इमादी देव राया गजा बेटकर जो थे इनके टाइटल थे तो प्रॉड देव राया की उपादी दी गई थी वे किसको दी गई थी देव राया दुतिय को दी गई थी ठीके दोस्तों नेक्स कोशन देखते हैं प्रसिद एतिहासिक स्थल हम पी किस जिले में है अब भी हमने बात की जो हम पी किस स्टेट में किस राज्य में है तो वे करनाटिक में है और किस जिले में है तो यह आपके करनाटक के बेलारी जिले में उपस्थित है दोस्तों ठीक है तो किस जिले में है बेलारी जिले में है किस स्टेट में यानि किस राज्य में है तो व वह क्या थी, अन्नाय गॉंडी थी दोस्तों, अन्नाय गॉंडी इनकी सबसे पहली राजधानी, सबसे पहली CAPITAL थी, इसके बाद जो CAPITAL shift हुई थी, वाहाँ shift हुई थी, हम भी shift हुई थी NOcanid not anymore, is that aze下 और विजनगर बहमनी के बीच में शुरौत से ही चला जब से विजनगर सामझगी स्थापना हुई थी तब से संगर्ष उनके बीच में चला और एक किन चीजों को लेकर था किन स्थानों को लेकर था तो तो कृष्णा और तुंग भद्रा का शेत्र का जो दुआब था दोस्तों दुआब का जो शेत्र था वो था गुदावरी कृष्णा का डेल्टा का जो एरिया था जो शेत्र था वो भी एक विवाद का हिस्सा था और मराठ वाडा का कोकण आदी का जो शेत्र है वैवी इस व विवाद का विशय नहीं था, जो बहमनी के हमने कोशन में पढ़ा है, तो बहमनी के बारे में आगी की वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ठीके दोस्तों, नेक्स कोशन देखते हैं, निम्न लिखित में से विजयनगर राज का प्रत्थम राजवन्ष कौन सा था, तो मैंने आपको जैसा बताया, सबसे पहले कि विजयनगर सामराज की स्थापना हरी हर एवं बुक्का के द्वारा की गई थी, तो जो संस्थापक थे, वह किस वन्ष के थे, किस डाइनस्टी के थे, संगम वन्ष यानि कि संगम राजवन्ष के थे, दोस्तों, इनके बाद ज संस्थापक कौन थे, वीर नरसिम्मा थे, और सबसे आखरी में जो डाइनस्टी जो वन्ष आती है, इसके जो फाउंडर थे, संस्थापक थे, वह कौन थे, तिरुमल राया थे, दोस्तों, ठीक है, नेक्स कोशन देखते हैं, विजयनगर के किस शाशक की उपाधी गजबे बेटकर थी, तो मैंने आपको बताया, जो देवराया धुतिय थे, देवराया धुतिय किस वन्ष के थे, तो यह संगम वन्ष के थे, और संगम वन्ष के सु प्रसिद राजाओं में इनका नाम लिया जाता है, इनको कई सारी उपाधियां दी गई थी, जिन में से करके उपादी भी किसकी है देवराय दुतिया की भी है इमादी देवराया की पादी भी देवराय दुतिया की है ठीके दोस्तों और जो प्रॉड देवराया है वो भी किसको बोला जाता था देवराय दुतिया को बोला जाता था नेक्स कोशन देखते हैं विजयनगर के किस शाशक ने बीदर के सुल्तान के रूप में महमूद शाह को पुनर इस्थापित करने के उपलक्ष में यवन राज्य स्थापना चार की उपादी धारन की थी तो विजयनगर के कौनसे शाशक थे जिन्होंने बीदर जो था बीदर के बारे में हम पढ़ेंगे जब हम बहमनी सामराज के बारे में पढ़ेंगे बीदर के जो सुल्तान थे कौन महमूद शाह इनको पुनर स्थापित करने के उपलक्ष में जो एक उपाधी धारण की थी कौन सी? यवन राज स्थापना चारी की उपाधी तो वह किसने हासिल की थी दोस्तो? वह की थी आपके क्रश्न देव राया ने क्रश्न देव राया कौन है? तुलव डाइनस्टी, तुलव वन्ष के सबसे ज़ादा इंपॉर्टेंट रूलर, सबसे ज़ादा इंपॉर्टेंट शाशक इंसर लेटर इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई ये किसके समकालीन थे? किसके कंटम्परेरी थे? तो ये बाबर के contemporary थे बाबर के समकालीन थे और इनके टाइम पर जो है तेलगू literature तेलगू साहित जो था बहुत ही जादा prevailed था और इनकी जो कोट थी उसमें अस्ट्र दिगज जो हो थे तेलगू के कई सारे जो कवी थे मतलब आठ कवी जो थे वहनी के कोट में थे जिन में स थे और जो अलसानी पेड़ना हैं दोस्तों कि नाम कई बार पूछा जाता है इनकी जो बुख है मनुचरित्र काफी ज़्यादा famous भूख है ठीक है तो जो यवन राज्य स्थापनाचारी की उपादी है वह किसको दी गई थी क्रश्न देवराया को दी गई थी next question देखते हैं किस विजयनगर समराट ने उमातुर के विद्रोही सामंत गंग राय का दमन किया था हमको बताना है विजयनगर के कौन से समराट थे जो विद्रोही थे कौन सामंत गंग राय को मतलब मारा था तो वे कौन थे क्रश्न देव राय थे दोस्तों इसका भी आंसर क्रिष्ण देव राय नेक्स्ट कोशन देखते हैं विजयनगर के राजा क्रिष्ण देव राय ने गोल कुंडा का युद्ध किस राजा के सांथ लड़ा था तो मैं इस कोशन के बारे में आपको बता दूँ यह काफी कॉंट्रोवर्सियल कोशन है कई बार कहा जाता है कि ऐस कि नमें बह्मनी के बीच में और विजयनगर के बीच में हमेशा संगरनर शलता रहां उसके बीच यह जो उधिय sprink के बीच राजा क्रिष्ण देव राय और कुली कुतुप शहां के बीच में के विच में घॉलब कुंडा का युद्ध हुआ था कों डेक्शर्स में आगे के करें उस पहले शाशक की पहचान करें जिसने बह्मनी से गो च्छीना Yes क्या расज़् तो नेतक अैसा सबसे पहले साशक था कॉन से शाशक थे जिन्हों से जो बह्मनी करना शब्हें में बार लाइन जो बाहद वा小時 के बारे बार करने वामे पर दुभर मिथग आप सब क्लियर हो जाएंगे जो बहमनी थे उनसे गुवा छीना था तो वैं किसके द्वारा किया गया था हरी हर प्रत्थम की द्वारा किया था जैसे ही वज़े नगर सामराज जी के स्थापना हुई थी किसने की थी हरी हर एवं बुकाने की थी और इनके जो गुरू थे विद्यारण उन्य के नाम पर इन्हों ने वज़े नगर का नामकर्ण किया था तो हरी हर प्रत्थम नहीं बहमनियों से गुवा को छीन लिया था और ये किस वन्ष के थे दोस्तों तो ये संगम वन्ष के थे next question देखते हैं विजनецम्राज के विश्था की मुख्य ुशेश्था क्या थी तो उसर बताना है विजनецम्राज में जो कना में मुख्यविशयेश्था थी उसकी मुख्य विशेश्था जो मेन फीचर रहाए क्या Cho об वो भूराजस्व है यानि की लेंड रिवेन्यू जो भी भूराजस्व आपका collect होता था लेंड टेक्स जो भी आपका collect होता था वो जो है आपका main feature था विजनगर सामराज की विद्टिय विवस्था का ठीक है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम टेक्स के बारे में कौन-कौन से टेक्स होते थे विजनगर में और कितने तरीके की भूमी थी आपकी कौन-कौन सी भूमी थी उनके बारे में डिसकस करेंगे ठीक है तो जो भूराजस्व था जो लेंड रिवेन्यू था वैं विजनगर सामराज की वित्य विवस्ता की मोख्य विशेष्टा थी, ठीक है, अगला उशन देखते हैं, क्रश्न देव राय के दर्बार में अस्ट्र दिगज कौन थे, तो सबसे पहले मैं आपको बता है, क्रश्न देव राय कौन थे, तो यह तुलव वंश के सबसे प्रसिद्ध राजा थे दोस् से फीमस राजा थे, तुलव वंश के, ठीक है दोस्तों, इनके टाइम पर जो आपका तेलगु लिट्रेचर है, तेलगु साहित है, वो बहुत जादा प्रिवेल था, जो अस्ट्र दिगज मैं आपको पहले भी बताया, अस्ट्र दिगज जो हैं वे कौन थे, आठ कवी थे, किसके दरवार में, कृष्ण देवराय के दरवार में, ठीक है, कृष्ण देवराय ने खुद ने भी बुक्स लिखी है, तो बहुत फीमस है, इनकी जामवती कल्यानम, कौन सी है, जामवती कल्यानम जो बुक है, किसके द्वारा लिखी गई है, खुद कृष्ण इसवी में कौनसा युद्ध हुआ था meteena है 1565 में जो battle हुआ तो इत ताली Koleda का युद्ध हुआ था तो इसो ताली Koleda का सब तालीba का recipe 1565 में यह विजनगर सामराज चांव्याता है युद्ध माना जाता है。 क्योंकि यहीं जो डीफेक्टो थे उनके जनरल थे कौन रामराया तो यह बहुत स्ट्रेटेजिक हुआ करते थे ऐसा कहा जाता है तो बह्मनी के जो पांच वंश थे पांच जो एम्पायर थे उनको आपस में लडाई करवाते थे उनकी तो एक बार उन्होंने बीजापुर और गोलकुंडा गोलकुंडा का जो है अलाइस बनवाकर और एहमद नगर पर हमला करवा दिया एट लांस जब उन लोग को समझ में आ गया कि यह अपनी स्ट्रेटेजिस से हमारे बीच में लडाई करवाते हैं तो बीजापुर गोलकुंडा एहमद नगर और बीदर चारों ने मिलकर विज कि उन लिवार्स नो कनी के एंपायर के जो एंपायर थे पीजापुर गोलकुंडा एहमद नगर बीदर और बरार इनमें से कौनसा एक था जिसने इस युद्ध में ऐस बैटल में पार्ड नहीं नहीं लिया था सिर्फ चार थे कौन से बीजापुर गोल-कुंड़ एहमद नगर और बीदर ठीक है दोस्तों एक बहुत फेमेस राइटर थे मैं उनका आपको नाम बताती हूँ आर सेवल जो थे काफी एक फेमेस राइटर थे इन्होंने एक बुक लिखी थी अब फॉर्गिटन एम्पायर ठीक है ये इंगलिश में आपको याद रखना है अब फॉर्गिटन एम्पायर जो इनकी बुक थी उसमें इन्होंने विजयनगर के डिकलाइन के बारे में और बैटल अफ तालीकोटा तालीकोटा के युद्ध के बारे में काफी जाधा डिसक्राइबली बताया है नेक्स कोशिन देखते हैं इनमे से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता है तो दोस्तों आंध्र भोज की जो उपादी है वैं किसे दी गई थी तो वैं कृष्ण देवराया को दी गई थी कृष्ण देवराया जो थे तुलववंश के शाशक थे तुलववंश के एक रूलर थे इनको कई सारी उपादियां दी गई थी जैसे कन्नड राज की और आंध्रा भोज की उपादी किसको दी गई थी तो कृष्ण देवराया को दी गई थी दोस्तों एक बार हम रिवाइस करते हैं विजन अगर की स्थापना किसके दौरा की गई थी तो हरी हर और बुक्का के दौरा विजन अगर की स्थापना की गई थी ठीके दोस्तों इनके गुरू थे उनका नाम क्या था विद्या रन्न था उन्हीं के नाम पर उन्होंने विजन अगर को क्या किया था स्थापित किया था पूरे वजनगर सामराज में चार डाइनस्टी यानि कि चार राजवंश हुए है कौन कौन से संगम ये नाम आपको याद रखने है संगम सुलवा ठीक है सुलवा तुलव और अराविडो ठीक है दोस्तों और इनके जो संस्थापा गें जो मैंने आपको नाम बताये थे संगम थे उसके जो कौन थे हरी हर और बुका ही थे इसके बाद जब आपके सुलवा डाइनस्टी आती है तो नरसिम्हा सुलव नाम याद रखीगा नरसिम्हा सुलव जो थे वह सुलवा डाइनस्टी के रूलर थे इनके बाद जो थे आपके तुलवा डाइनस्टी आती है तो उसके जो फाउंडर थे जो संस्थापकते वाय कौन थे वीर नरसिम्हा थे दोस्तों कौन थे वीर नरसिम्हा थे और सबसे आखरी जो आती है आपकी अराविरो डाइनस्टी आती है उसके जो फाउंडर थे वाय कौन थे तिरुमल राया थे ठीक है और आने वाले lectures में अभी हम वज़नगर पर और discussion करने वाले हैं क्योंकि exams में काफी सारी questions इस topic से पूछ जाते हैं आने वाले exam perspective से यह बहुत जादा important topic है तो हम कोशिश करेंगे कि कोई भी important fact या कोई भी important question इस topic से छूटे नहीं ठीक है दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें थांक यू